नमस्कार दोस्तों, एक बड़ी न्यूज है डिफेंस सेक्टर से। बताया जा रहा है कि Tata Group देश की पहली प्राइवेट कंपनी बनने जा रही है जो कि मिलिट्री एयरक्राफ्ट को मैन्युफैक्चरिंग करेगी। अब ध्यान रखिएगा, जब मैं मिलिट्री एयरक्राफ्ट कहता हूं तो ज्यादातर लोगों के दिमाग में जो राफेल हो गया, सुखोई हो गया, इस तरह के जो फाइटर जेट्स होते हैं वही ध्यान में आता होगा। लेकिन मिलिट्री एयरक्राफ्ट में बहुत सारी और भी चीजें होती हैं, जैसे ट्रांसपोर्टेशन पर्पस के लिए हो गया, सर्वेलेंस पर्पस के लिए हो गया। तो यहां पर सर्वेलेंस पर्पस के लिए Tata Group मैन्युफैक्चर करेगा मिलिट्री एयरक्राफ्ट। यहां पर आप न्यूज देख सकते हो, in a first Tata to build military aircraft in India as it acquires IP rights. तो हम इस वीडियो में जानेंगे कि किस आईपी राइट्स की बात हो रही है, कौन से प्लेन पर यह मिलिट्री एयरक्राफ्ट बनाने की कोशिश की जा रही है, यहां पर इसका इंपॉर्टेंस क्यों है। प्लस यहां पर मैं आपको एक और बात बताऊंगा कि अगर कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी के द्वारा एक डील फाइनलाइज कर दी जाती है तो एक ट्रांसपोर्टेशन एयरक्राफ्ट भी बनाया जाएगा tata और एयरबस के द्वारा मिलकर। यह भी एक न्यूज सामने आई है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में डिटेल से जानेंगे। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है study iq आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं दोस्तों यहां पर हुआ क्या है। तो Tata group to build a military aircraft, और यहां पर आपको पता है कि प्रेजेंट गवर्नमेंट का काफी ज्यादा इस समय फोकस किया जा रहा है कि जो लोकल डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग है उसको हम किस तरह से बढ़ा सकते हैं, क्योंकि आज के डेट में भी अगर आप देखोगे जितने भी इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट होते हैं मिलिट्री से रिलेटेड उसको हम इंपोर्ट कराते हैं। तो यहां पर हमारी इंपोर्ट डिपेंडेंसी बहुत ज्यादा है और यहां पर अगर हम अपने नेबर्स को देखें तो जरूरी हो जाता है कि हम अपने देश के अंदर ही इस तरह की जो टेक्नोलॉजी है, मैन्युफैक्चरिंग है, उसको ज्यादा से ज्यादा बढ़ाया जाए। तो Tata Group की सब्सिडरी है, आप इसका नाम देख सकते हो, Tata Advanced Systems limited. इनके द्वारा बताया जा रहा है कि high altitude twin engine aircraft की मैन्युफैक्चरिंग की जाएगी। लेकिन सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि आखिरकार अचानक से tata आ कहां से गया मैन्युफैक्चरिंग के अंदर डिफेंस मिलिट्री एयरक्राफ्ट के लिए। तो यहां पर आप देख सकते हो, बताया जा रहा है कि Tata Group ने एक्वायर किया है intellectual property rights for a German origin platform. जब मैं प्लेटफॉर्म कहता हूं तो यहां पर एक एयरक्राफ्ट की बात मैं कर रहा हूं, एक ऐसा एयरक्राफ्ट जो कि जर्मनी में बनाया जा रहा था लेकिन आगे चलकर वो सक्सेसफुल नहीं हो पाया। तो उसी प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करके जो Tata Group है उसको मिलिट्री एयरक्राफ्ट में कन्वर्ट कर देगा और उसके अंदर जो इंडिजीनियस सेंसर्स हैं, हमारे देश के अंदर बनाया हुआ सेंसर्स हो गया, पेलोड्स हो गए, इन सबको इसके अंदर फिट कर दिया जाएगा और ये बन जाएगा आपका मिलिट्री एयरक्राफ्ट। और देख सकते हो आप, ये काफी हाई एल्टीट्यूड पर उड़ सकता है, ट्विन इंजन एयरक्राफ्ट होगा ये। इसमें यहां पर मल्टीपल रोल्स अपनाएगा, जैसे कि इंटेलिजेंस की सर्विसेज हो गए, यहां पर वो बॉर्डर हो गए, हमारा जो इंटरनेशनल बॉर्डर्स है वहां पर निगरानी रखेगा, सर्विलेंस करेगा। कोई भी जो इंपॉर्टेंट जानकारी है वो हमारे मिलिट्री सर्विसेज को, मिलिट्री फोर्सेस को यहां पर दे देगा। और ये जो पूरा एयरक्राफ्ट है दोस्तों, बताया जा रहा है कि ये फाइनल स्टेज में चल रहा है इसके टेस्टिंग का जर्मनी के अंदर, और अगले तीन महीने के अंदर हो सकता है कि ये भारत आ जाएगा फॉर फर्दर इंटीग्रेशन। इसके अलावा आपको यह भी पता होगा कि भारत में आज के डेट में जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है इसकी मोनोपोली है। ऑब्वियस सी बात है, ये सरकारी कंपनी है, तो पहली बार ऐसा होने जा रहा है कि भारत की में किसी प्राइवेट कंपनी के द्वारा किसी प्रकार का एक मिलिट्री ग्रेड एयरक्राफ्ट बनाया जाएगा। क्योंकि यहां पर आप देख सकते हो जो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड है इसका अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न देखोगे तो यहां पर ऑल्दो आपको दिख रहा होगा 89%, मतलब 90% के आसपास अभी रिसेंटली था, लेकिन अभी रिसेंटली यहां पर आपको पता होगा कि यहां पर 15% हिस्सा एच ए एल के अंदर सरकार के द्वारा बेच दिया गया था। तो इस समय सरकार के पास 75% हिस्सा है एच ए एल का, बाकी का 25% आप कह सकते हो कि यहां पर मार्केट के अंदर आपको इसका शेयर्स देखने को मिलेगा। तो ये पहली प्राइवेट कंपनी बन जाएगी। अब हम थोड़ा सा एयरक्राफ्ट के बारे में बात करते हैं। देखिए अभी तक प्रॉपर डिटेल तो ऐसा नहीं दिया गया है tata के द्वारा, लेकिन यहां पर बताया जा रहा है कि जो एयरक्राफ्ट है उसका नाम है Grob G one eighty S P N. आप यहां पर देख सकते हो इस तरह का कुछ एयरक्राफ्ट है। तो ये कमर्शियल पर्पस के लिए एक्चुअल में बनाया जा रहा था जर्मनी के अंदर, लेकिन इसका जो प्रोडक्शन है वो फाइनल स्टेज तक नहीं पहुंच पाया था क्योंकि वहां पर फाइनेंशियल स्ट्रेन्स आ गए थे इस कंपनी को और इसी की वजह से इसको रोकना पड़ गया था। तो ये जो एयरक्राफ्ट का आईपी है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स है, उसको यहां पर tata ने खरीद दिया है और इसी पर्टिकुलर एयरक्राफ्ट के ऊपर जो आपके सेंसर्स, पेलोड्स, इस तरह की जितनी चीजें हैं वो इसी के अंदर फिट कर दी जाएंगी और एक तरह से मिलिट्री एयरक्राफ्ट बनाने की कोशिश की जाएगी। बताया जा रहा है कि 41,000 फीट के एल्टीट्यूड पर यह आपका सर्वेलेंस कर सकता है, मतलब बहुत ऊंचाई पर। इनफैक्ट इसकी मैक्सिमम एल्टीट्यूड बताया जाता है 45,000 फीट की है। तो एक काफी अच्छी चीज होती है, जितना ज्यादा हाई रहेंगे तो यहां पर जो एनिमी है उससे हम बच सकते हैं कहीं ना कहीं। और यहां पर आप देख सकते हो कि it can be used for intelligence gathering, surveillance, reconnaissance purposes. I S R जो बेसिकली हम कह रहे हैं सर्वेलेंस के पर्पस के लिए यहां पर काफी काम आएगा। और इसका जो डिजाइन है आप देख सकते हो, ग्रास के ऊपर भी ये उतर सकता है, ग्रेवल जो छोटे छोटे आपके पत्थर होते हैं वहां पर भी उतरने की ये क्षमता रखता है। लॉन्ग लो विंग है, इसका जो विंग है आपको थोड़ा सा नीचे मिलेगा, ट्विन इंजन है इसके अंदर और इसकी जो रेंज है आप देख सकते हो अराउंड 1800 नॉटिकल माइल्स बताई जाती है, मतलब कि आप कह सकते हैं करीब 6 से 7 घंटे लगातार ये आपका उड़ान भर सकता है। और उसका जो पेलोड कैपेसिटी है वो 1000 केजी के आसपास है, मतलब 1000 केजी का जो वेट है इसके अंदर सेंसर्स और सेंसर्स और बाकी सारी चीजें हम इसके अंदर फिट कर सकते हैं ताकि ये मिलिट्री एयरक्राफ्ट की तरह काम कर सके। यहां पर नेक्स्ट आपको समझना है कि हमारा जो देश के अंदर जो मिलिट्री फोर्सेज हैं वो फॉरेन सप्लाईज के ऊपर बहुत ज्यादा डिपेंडेंट हैं। तो यहां पर क्या होगा कि भारत जैसे देश में जहां पर माउंटेन रेंजेस हैं, इसके अलावा इंटरनेशनल बॉर्डर्स हैं, तो हमारे लिए इस तरह के एयरक्राफ्ट काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि अभी तक हम, हम जितनी भी चीजें मंगाते थे वो हम बाहर से मंगाते थे। और इसीलिए यहां पर जो tata के ये सुकरन सिंह हैं, एमडी हैं इस पर्टिकुलर टीएएसएल कंपनी के, उन्होंने यहां पर इसीलिए बताया कि हम कोशिश कर रहे हैं कि इस एयरक्राफ्ट को अच्छे से मॉडिफाई करके भारत की मिलिट्री फोर्सेस को हम किस तरह से दे सकते हैं। और यहां पर बताया जा रहा है कि अगर हमारी फोर्सेस इसको इस्तेमाल करेगी तो हमें पहले क्या होता था कि अगर हम बाहर से कोई भी इक्विपमेंट को एक्वायर करते हैं, उसका यूज करते हैं, तो उसके मेंटेनेंस के लिए हमें बाहर के ऊपर ही डिपेंडेंट होना पड़ता था, कस्टमाइजेशन करना है, सॉफ्टवेयर करना है, तो हर एक जानकारी, एक जो सीक्रेसी होती है वो हम अपने देश के अंदर ही रख सकते हैं, हमें उसको बाहर किसी फॉरेन कंट्री के साथ शेयर करने की आवश्यकता नहीं है। तो एक बहुत ही बड़ी बात होगी कि अगर हम धीरे-धीरे यहां पर इसका इस्तेमाल करने लग जाएं भारत के अंदर, क्योंकि ये पहली शुरुआत है, यहां पर हम जस्ट सर्वेलेंस की बात कर रहे हैं। हो सकता है आगे चलकर अगर Tata Group इसमें इसमें जो है अगर अच्छा परफॉर्मेंस करता है तो आगे चलकर बाकी एयरक्राफ्ट की भी मैन्युफैक्चरिंग कर सकता है। और यहां पर क्या आपके मन में सवाल आएगा कि क्या Tata Group को यहां पर कोई ऑर्डर मिल गया है हमारे भारत सरकार की तरफ से, मिलिट्री फोर्सेस की तरफ से? तो देखिए अभी तक ऐसा ऑर्डर तो नहीं मिला है, लेकिन ये जो कंपनी के एग्जीक्यूटिव्स हैं उन्होंने यहां पर बताया है कि जो इन्वेस्टमेंट हम करने जा रहे हैं इसके अंदर वो हम बेसिकली फ्यूचर रिक्वायरमेंट्स को देखते हुए कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं उनकी बातचीत हुई होगी कि हमारे देश के अंदर किस चीज की आवश्यकता है और उसी के हिसाब से इसकी मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं। तो डेफिनेटली आगे चलकर जो ऑर्डर्स हैं भारत सरकार की तरफ से वो मिल सकता है, क्योंकि रिसेंटली भी आपने देखा होगा तेजस को लेकर अभी 48,000 करोड़ का ऑर्डर यहां पर भारत सरकार के द्वारा दिया गया है। इसके अलावा एक और न्यूज है मैं आपको बता रहा था, आप देख सकते हो कि कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी अगर एक और डील को साइन कर देती है तो 15,000 करोड़ का एक डील है, 15,000 करोड़ का डील है मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट के लिए। यहां पर आप देख सकते हो यह है आपका मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट, इसको बताया जा रहा है C two ninety five transport aircraft. तो यहां पर अगर cabinet committee on security clearance दे दी है, क्योंकि मिलिट्री की तरफ से बताया जा रहा है कि ऑलरेडी ये दिया जा चुका है, तो यहां पर tata और एयरबस दोनों मिलकर भारत के अंदर इसकी मैन्युफैक्चरिंग करेंगे। तो एक और यहां पर मेड इन इंडिया हम कह सकते हैं मिलिट्री इक्विपमेंट से रिलेटेड कि इसकी भी मैन्युफैक्चरिंग भारत के अंदर की जाएगी। तो एक अच्छी बात है, लेट्स सी कि किस तरह से चीजें टर्न आउट होती हैं। बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से कि Tata Group का आगे क्या प्लान है मिलिट्री मैन्युफैक्चरिंग को लेकर, एयरक्राफ्ट को लेकर, वो आपको सारी जानकारी मिल गई होगी। जाने से पहले मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं, आपको बताना है कि यहां पर digital sky platform recently launch किया गया था, आपको बताना है कि ये कौन सा स्टेटमेंट सही है उससे रिलेटेड। डिजिटल स्काई प्लेटफॉर्म, इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से आप ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.